बॉलीवुड की खूबसूरत एक्ट्रेस रेखा ने अपने दौर में हिंदी सिनेमा को एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी हैं। आज भले ही वो पर्दे से दूर हों, लेकिन अपनी खूबसूरती को लेकर हमेशा सुर्खियों में बनी रहती हैं। आज हम आपको एक्ट्रेस की शादी से जुड़ा वो किस्सा बताने वाले हैं, जब उनके पति से दिग्गज एक्ट्रेस हेमा मालिनी ने मुलाकात की थी और उनसे बेहद हैरान कर देने वाला सवाल पूछ लिया था। ये वाकया साल 1990 का है, जब रेखा ने अचानक ही बिजनेसमैन मुकेश अग्रवाल से शादी कर सबको चौंका दिया था। दोनों ने एक मंदिर में सीक्रेट तरीके से शादी की थी, जिसके बाद दिग्गज एक्ट्रेस और रेखा की खास दोस्त हेमा मालिनी एक्ट्रेस से मिलने उनके घर पहुँची थी। वहीं जब हेमा की मुलाकात REKHA KE PATI से हुई तो उनका रिएक्शन काफ़ी अजीब रहा था। दरअसल जब हेमा ने REKHA KE PATI मुकेश अग्रवाल को देखा तो उन्होंने एक्ट्रेस से धीरे से कहा था कि अब तुम ये मत कहना कि तुमने इस आदमी से शादी कर ली है, जिस पर रेखा जवाब देते हुए कहती हैं कि हाँ, हमने सच में शादी कर ली है। हेमा एक्ट्रेस का जवाब सुनकर हैरान हो जाती हैं और उनसे पूछती हैं कि ये बहुत अमीर है क्या? हालाँकि रेखा इस बात का कोई जवाब नहीं देती हैं। इस बात का जिक्र यासिर उस्मान ने रेखा पर जो किताब लिखी है उसमें किया गया है। इस किस्से को पढ़कर हर कोई काफ़ी हैरान हुआ था। आपको बता दें कि रेखा ने भले ही मुकेश अग्रवाल से शादी कर ली थी, लेकिन दोनों का रिश्ता ज़्यादा वक्त नहीं चल पाया था। दरअसल शादी के छः महीने बाद ही एक्ट्रेस के पति ने आत्महत्या कर ली थी। कहा जाता है कि इसकी वजह दोनों के बीच का मनमुटाव था।